हेलो एव्रिवान दिस इस आर्थी मांडला वेलकम टू नॉलिज दे अम्बीशन स्वागत है आपका करंट अफेर टूड़े के सेशन में इस वीडियो में हम 21 अपरेल 2020 के कुछ इंपोर्टन करंट अफेर डिसकस करेंगे सो करंट अफेर डिसकस करने से पहले आपके लिए एक इंपोर्टन इंफोर्मेशन है इसे ध्यान से सुनएगा हेल्प लाइन नमबर कोरोना से जोड़ी सही जनकारी देने के लिए भारत सरकार और विशव स्वास्ते संगठर ने वाट्सेप हेल्प लाइन नमबर जारी किये हैं इन नमबरों को मोबाइल में सुरक्षित करके कोई भी परमानिक सूचना पाई जा सकती है क्रिपया नमबर दर्ज करके वाट्सेप पर सिप नमशकार का संदेश भेजे तुरांत एक मैनियो आएगा जिसके अनुसार बांचित जनकारी ली जा सकती है WHO यानि World Health Organization का नमबर है 41798931892 और My Government यानि भारत सरकार का नमबर है 919013151515 इन नमबर को आप अपने वाट्सेप पर एड़ करके नमशकार का टेक्स्ट भेज के जो मैनियो आएगा उस मैनियो से इंपोर्टन इंफोर्मेशन ले सकते हैं राजे सरकार को ये अधिकार है कि वो पदोनती में आरक्षन के साथ विरिष्ठता के प्रावधान कर सकती है आपके option A अनुचेद बंद्रा का भाग दो, option B अनुचेद 16 का भाग 4A, option C अनुचेद 335, option D अनुचेद 24 का भाग 1 इसका right answer है option B अनुचेद 16 का भाग 4A संबिधान के अनुछेद 16 भाग 4A के तहट राजे सरकार को ये अधिकार है कि वो बदुनती में आरक्षन के साथ विरिष्टता के प्रावधान कर सकती है सो हमारा नेक्स्ट कोशन है जियो टैक कम्यूनिटी किचन बनाने वाला देश का पहला राजे कौन सा है तो आपके उप्शन से उप्शन A उत्तरपरदेश उप्शन B महारास्टर उप्शन C मध्यपरदेश उप्शन D तेलंगाना सो इसका राइट आंसर है उप्शन A उत्तरपरदेश उत्तरपरदेश जियो टैक कम्यूनिटी किचन बनाने वाला देश का पहला राजे है उत्रपरदेश 19 एप्रेल 2020 को भू टैग समुदाय रसोई के लिए पहला राजे बन गया राजे ने 75 जीलों में स्थित लगभख 738 समुदायक रसोई और समुदायक आर्शरयों को जीयो टैग किया रसोई में प्रति दिन 12 लाग खादे पैकेट को उत्वादन होता है उत्रपरदेश के चीफ मिनिस्टर है योगी अधित्यानाथ और उत्रपरदेश की कैपिटल है लखनाओ उत्रपरदेश के गवार्नर है अनिंदाबैन पाटेल हमारा नेक्स्ट कोशन है दुनिया के सबसे बड़े जीवित समुदरी का छुए का नाम क्या है आपका प्रदेश के खत्रपरदेश के लाल सुची के तहत असुरक्षित माना जाता है उन्हें Thailand में रुप्त प्राय माना जाता है हमारा next question है शोद करताओंने निमन में से किसका उप्योग कम लागत वाले विद्धुत उत्प्रेरक विक्सित करने के लिए किया आपके options है option A फ्रोक्स लेवा option B फिश किल्स option C रेट रॉपिंग option D इसका right answer है option B फिश किल्स शोद करताओंने फिश किल्स का उप्योग कम लागत वाले विद्धुत उत्पेरक विक्सित करने के लिए नैनो साइंस एंड टेकनोलोजी के मोहाली इंस्टिट के विग्यानिकों ने हाल ही में मसली के गलफडों से एक कुशल कम लागत वाले इलेक्ट्रो कॉलिटिस्ट के साथ आए हैं जो इंधन सेल जैव इंधन सेल और धातू एयर बैटली जैसे परावरण के अनकूलन उर्जा रूपांतरन उपकरण को विक्सित करने में मदद कर सकता है सो हमारा next question है केंदरी संस्कृति मंतरी का नाम बताएं जिन्होंने एपरेल दोहजार बीस में अमरिच संस्कृतिक विरासत की राष्टे सूची लौंच की है सो आपके options है option 1 नितिन गटकरी option 2 हर सीमरित कोर बादल option C पर्लहाद सिंग पटेल option 4 नरेंदर सिंग तोमा इसका right answer है option 3 पर्लहाद सिंग पटेल केंदरी संस्कृति मंतरी पर्लहाद सिंग पटेल ने एपरेल दोहजार बीस में अमरिच संस्कृतिक विरासत की राष्टे सूची लौंच की है सो हमारा next question है भारती नोसैना के किस कमाड ने COVID-19 रोगियों के लिए वायू निकासी फली यानि इवुकेशन पॉर्ट विक्सित की है सो इसके options है option 1 मध्य कमाड option 2 दक्षिनी कमाड option 3 पूर्वी कमाड option 4 पश्मी कमाड सो इसका right answer है option 2 दक्षिनी कमाड भारती नोसैना के दक्षिनी कमाड ने COVID-19 रोगियों के लिए वायू निकासी फली इवुकेशन पॉर्ट विक्सित की है भारती नोसैना के दक्षिन कमाड कोची ने एक पूरी तरह से सीले रोगी हस्तांक्षन capsule में दूर दराज के क्षेत्रों जैसे द्वीपो और जहाजों से सुरक्षित रूप से COVID-19 संक्रमित रोगियों को एर एविक्षन पॉर्ट विक्सित किया है सो हमारा नेक्स्ट कोचिन है लुईस सीपूल वेडा कैल फुक्रा लेखक जो हाल ही में जिनका नीदन हुआ है वो किस देश से संबंदित है आपकी उप्षिन्स है उप्षिन 1 नीदरलैंड उप्षिन 2 आयरलैंड उप्षिन 3 जर्मनी उप्षिन 4 चिली लुईस सिल्पुडा कैल फुकूरा लेखक जिनका हाल ही में नीदन हुआ है वो चिली देश संबंदित है सबसे अधिक बिकने वाले चिली के लेखक और पत्रकार लुईस सिल्पुड़ा कैल फुकूरा सत्तर वर्ष की आयो में इनका नीदन हो गया ये करोना वाइरिस के लिए सकारात्मक परशिक्षन के 6 सपताह बाद उत्री स्पेन के ओविदो के एक अस्पताल में इनका नीधन हुआ इनका जनम 4 अक्तूबर 1909 को ओवले लिम्री प्रांथ चिली में हुआ था हमारा नेक्स्ट कोशन है वट इस था कैपिटल और करंशी ओफ चिली कैपिटल है चिली की सेंटिको और करंशी है चिली की पैसो हमारा नेक्स्ट कोशन है The theme of World Heritage Day 2020 is Shared Culture, Shared Heritage and Shared Responsibility The World Heritage Day 2020 की theme थी Shared Culture, Shared Heritage and Shared Responsibility So, World Heritage Day April 18 को celebrate किया गया है हमारा नेक्स्ट कोशन है उस व्यक्ति का नाम बताये जिसने पहले मानव कोरोनवारिस की खो़ज की थी जून एलमेडा एक स्कोटिश वारोलोजिस्ट को 1964 में पहले मानव करोना वायरिस की खोज करने का श्रे दिया जाता है ये वायरिस एक परिवार है जिसके सदसे में कमफीर तीवर स्वशन सिंट्रॉम करोना वायरिस टू यानि सार्स कोविड टू शामिल है बरतमान COVID-19 महामारी के केंदर में वायरिस है ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं ये जून एलमेडा की है जिसे सबसे पहले मानव करोना वायरिस की खोज करने का श्रे दिया जाता है हमारा नेक्स्ट कोशिन है निमलिकित में से कौन सा भारत का पहला संस्थान है जिसने करोना वायरिस के पूरे जिनोम अनुकरम को डिकोट किया है अपके उप्चिंच सेंच 2. Clem Institute of Health Technology उप्चिंच 3. Cell視 dejaayan RA IDE इसका राइट आंसर है उप्चिंच 4. National Institute of Biology नैशनल INSTथे ऊप भारत का पहला संस्थान है जिसने क्रोना वायरिस की पूरे जिनोम अनुकरम को डिकोट किया है इसका headquarter पूने में है और 1952 में इसे found किया गया था हमारा next question है भारती फिलम निर्माता और वितरक कमपनी का नाम बताईए जिसने Hollywood के STX Entertainment के साथ अपनी तरह का पहला share विले किया है आपके options है option 1 Fox Star Studio option 2 Axel Entertainment option 3 Eros International option 4 Reliance Entertainment इसका right answer है option 1 Fox Star Studio अपनी तरह का पहला सोधा जहां भारती फिलम निर्माता और वितरक Eros International ने NYSC लिस्ट में 6 बर्षी नीजी तोर पर Hollywood के STX के साथ ओल्ड शेयर विले की गोशना की है तो यह थे हमारे आज के कुछ important current affairs अब next है हमारे important days of April जिनने हम daily basis पे revise करते हैं सो हमारे April 1st को उतकल दिवस मनाया जाता है और 1st April को ही Odisha Day भी celebrate किया जाता है 2nd April को World Autism Awareness Day celebrate किया जाता है और 2020 की World Autism Awareness Day की theme थी The Transition of Adulthood 4 April को International Day of Mind Awareness celebrate किया जाता है 5th April को National Maritime Day celebrate किया जाता है 7th April को World Health Day celebrate किया जाता है 8 April को The International Romani Day celebrate किया जाता है 10th April को The World Homeopathy Day celebrate किया जाता है The theme for World Homeopathy Day 2020 is enhancing the scope of homeopathy in public health 11 April को National Safe Motherhood Day celebrate किया जाता है 12 April को The International Day of Human Space Flight celebrate किया जाता है 12 एप्रेल को ही Easter festival भी celebrate किया जाता है 13 एप्रेल जलियावालाबाग हत्याकान को याद किया जाता है और Indian Army observed 36 याचेन डे on April 13, 2020 14 एप्रेल को भीम्रा वंबेट का Remembrance Day celebrate किया जाता है और वर्च यागर डिजीज डे 2020 फर्स टाइम 14 एप्रेल में ही celebrate किया गया International Mathematics Day 2020 मार्च 14 में celebrate किया गया International Day of Action for River 2020 मार्च 14 में celebrate किया गया Himachal Day, it is always celebrated on April 15, it was on this day in 1948 that Himachal Pradesh was created as a provenance of India 21 April National Civil Service Day celebrate किया जाता है So, यह थे हमारे Important Current Affairs और Important Question of the Day Next है हमारा Question of the Day जिसका answer आप मुझे Comment Box में जरूर करिएगा So, हमारा Question of the Day है The World Art Day celebrated every year on which day यहां आपके options है, option 1, March 17, option 2, May 14, option 3, April 15, option 4, June 6 इसका answer आप मुझे Comment Box में जरूर दीजिएगा So, हमारी पिछले Current Affairs का Question of the Day था Who has been appointed as the Ambassador for World Wildlife Fund India So, इसका right answer है विश्वनाथन आनन्द विश्वनाथन आनन्द, World Wildlife Fund India के Ambassador अपोइंट किये गए है So, यह थे हमारे इंपोर्टन, आज की इंपोर्टन Current Affair So, होप आपके लिए यह useful होंगे अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करें अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो का PDF पाने के लिए आप WhatsApp रूप से जूर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया है और Knowledge and Ambition को अधर सोशल मीडिया Knowledge and Ambition के साथ अधर सोशल मीडिया पे जुनने के लिए भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिये हुए है